फिल्म इंदस्ट्री में बॉलिवुट टाउन के सबसे बड़े ब्लॉकबस्टर किंग अगर कोई है तो वो है सलमान क्यों है सलमान खान ब्लॉकबस्टर किंग इसके जबाब में तेज साल की करियर पूरी होने पर तेज साल की जरनी पर सलमान खान को जब मिला बेहर ही खोपसुरत नायाब तौफ़ा उनके शो बिग बॉस सिजन 13 पर तो वहाँ सलमान खान का जो आशू टपका है जो आशू उनके आँखों से निकल आई जो भीगे आशू को नहीं रुक पाएं वो भीगी आँखों से जो आशू बहते रहे उसके बारे में अगर झिक्र किया जाए तो अमिताब के साथ बीते कई दिनों से यही हो रहा है वो अपने आसो छुपा रहे हैं प्यार मिलने पर दर्शकों का प्यार अपने चहेतों का प्यार पाने पर अमिताब बच्चन का reaction हो या फिर बॉलिवोड चाउन के अमिताब बच्चन से हट कर सलमान खान के reaction की शारू खान की बात हो या अमिर खान या फिर अक्षे ही सबका emotion साफ जाहिर होता है देखिए हमारे इस प्रोग्राम के बेहधि special report में आज कैसे सलमान खान emotional हो गए जब Big Boss season 13 में उन्हें प्यार दिया गया उम्मीदों से बाहर उन्हें सलमान दिया गया देखिए report बॉलिवोड के भायजान सलमान खान का दर्द अगर चलगता है तो सब ही जानते हैं कि सलमान खान अपना दर्द नहीं छुपा पाते इसमें कोई शक नहीं है कि सलमान खान एक बफर से अपना दर्द छुपाते नजर आये थे जन दिन मनाने के बाद सलमान खान को जब अपने पूरे परिवार के साथ देखा गया था बहुत ही जादा खुशहाल अंदाज में तो सलमान खान को ये भी देखा गया कि सल्मान खान जो है बहुत जादा खुश्टों थे साथी साथ सल्मान खान ने इस खास मौके को खुबसूरत बनाया चलिए हम आपको अपने इस खास रिपोर्ट में बता दे सल्मान खान जिनके आँखों में आसो उनके जन दिन पर भी था वहीं आसो रिसेंटली उनके कॉंट्रोवर्शियल शो बिग बॉस सिजन 13 में भी देखने को मिला था चीहां बिग बॉस सिजन 13 में भी बीते शनिवार को सल्मान खान के आसो नहीं रुकें जिसे वो काफी समय से कंट्रोल कर रहे थे आप सभी सुनकर जरूर वो पढ़ेंगे सोच में पढ़ जाएंगे लेकिन सल्मान खान के आखों में जो आसु था उसके बारे में बात के जाए तो सल्मान बहुत ही ज़ादा रोते नजर आए थे सल्मान खान जो है इसलिए भी रो रहे थे क्योंकि जन दिन पर आखोग में आसु को छुपाने की वो कोशिश कर रहे थे लेकिन वही आसु बिग बॉस सिजन 13 के रिसेंट टेलीकास्ट एपिसोड में वो नहीं छुपा पाए जब उन्हें बड़े ही आलिशान तरीके से ट्रिब्यूट दिया गया जब उन्हें लोगोंने बहुत ही जादा प्यार दिया जब लोगोंने उन पर प्यार लुटाते वे उन्हें अपना बनाते वे वहां तमाम भीड में जिन्होंने अपने आसु खुच छुपाया वो शो के कंटेस्टन के सामने और करोडों लोग जो उनके शो को देखते हैं वहां वो अपने आसु नहीं रोप पाए मिकबॉसिजम 13 में सलमान खान ने 10 साल की जर्नी पर जब घरवालों के सामने इस जर्नी के खुब सुरत से सर्फराइस को सेलेबरेट किया तो वहां पर सलमान खान बुरी तरह से रो पड़े थे वाइरल हो रहा है सलमान खान के आसु का वो वीडियो जिसमें सलमान खुब रोते वे आसु पोश्टे नजर आए दस साल की जर्नी को बेहत खास बनाते वे बीते संडे को प्रसारित किया जाने वाले एपिसोड में बिग बॉस सिजन 13 की तरफ से एक बड़ा ही खुब सुरत सा सर्प्राइस सलमान के लिए रखा गया जिसमें सलमान खान जो है वीकेंड के वार पर उस वीडियो को देखते के ही इमोशनल हो गया है इमोशनल सलमान खान अपने सभी बेहतरी मोमिंट्स को देखते हुए पुराने सीजन के मेमोरेबल मोमिंट्स को याद करते हैं ौराने पलो को लेका इसकादर इमोशनल हुए कि उनकी पूरी आँखे भीगी थी जैसा कि आप वीडियो में भी बार पाते हैं जब भी अन देखा मुहबबत हासल करते हैं लोगों को इस तरह से उन पर प्यार लुटाते देखते हैं तो वो अपने आसु नहीं रोग पाते अपने हाथ से बार बार आसु पोश्टे रहे थे शो में सल्मान खान जिनकी जर्नी को प्रेजन किया गया था जिस आप उट पर भी देख सकते हैं कलर्स टीवी के ओफिशियल पेज पर भी सल्मान खान के उस वीडियो को शेयर किया गया था जिसमें सल्मान खान काफी जादा रो रहे थे सल्मान खान की पूरी जर्नी में शाहरु खान रानी मुखर जी प्रेंका चोपरा से लेकर बड़े स के साथ उनके फणी मेमोरेवल मुमिंट्स को शेयर किया गया सल्मान ने आखों में आसु लेकर रोते वे सभी का शुक्रियादा किया बिलकुल उसी तरह जिस तरह वो जर्म दिन पर शुक्रियादा करते वे लोगों का नजर आए थे देखिए इस वीडियो में कैसे सल्मान खान लोगों की भीर अपने बालकुनी से देखकर पूरे परिवार के सामने रो पड़े थे जो कि घर के अंदर जाकर आसु पोश्टते तो रहे लेकिन वो आसु जो बिग बॉस सिजन 13 में उनका निकला उसे वो छुपान नहीं पाए थे इस वीडियो में देखकर आप यक करने के लिए तैयार रहते हैं देखिए ये वीडियो कि अजर बॉस्टते पाए बॉस्टते रहते हैं उसे लिएपान देखका अजर पुपान देखकर नहीं हैं जब बॉस्टते हैं जब बगदाए। अब चुथे कहा है जद बत शचछण है कारने, कारे लाग ट कारे पाता है कारे भЙद कर दो हुआ है कर लु दिसे नाद Channel ज से ड client कारे लुद दो हे ने व्हुआ है कर दूश कर दो दो दुदे हो जो जूरब है कि आजामें नहां जाओएब Cantonौ कि ऑ कुछ करेंग एाफ़ मेटितैं के लिए करिए करण Was करण 00 सबस्क्र Prince में जजे ड Ar Station में जजे में इसरा भी ऐा में जाना विल्स आका ओ AWS अजे गए कि यिला अढए घडिन फिए इष ए? एा ऊबाए अबाए जोर ही जा Georgetown, भी म मुथ और एफाह से एफे हैं भी मुथ беспरीया है थाता है जोगे लगला एंटन जोगे लिए ईपए आए बहार से जोगँ इस जोगे लोग इणा बोगे लिए। वार लोगे टूद जोगे हाण हम अ हम अ हम email झालेंग नाय हुआ जाय है हाँ tapi हम को प्राबील मोर ही ना अ मत्तिय य्यों नियॉ को कुछ ट्री नै कि यहां ब्लागबस्टर किंग दबंग 3 के खिंग सलमान खान की हमने बात की चुनकी दबंग गई फिन दबंग 3 के मामने में चल रही है बरकरार लेकिन रियल लाइफ में 30 साल की जर्नी पूरा करने पर सलमान खान खुशी से इस तरह रो पड़ेंगे आसु छुपाएंगे और आसु पोश्ते नजर आएंगे ऐसा किसी ने नहीं सोचा था खेर सलमान खान जन दिन मनाने के बाद जब रो पड़े हैं फूट फूट कर जब उनका आसु बहना सामने आया है तो परिबार का भी दर्द छलका है ये देखने को मिला फिला लेंगे आप से ऐसे ही इजाज़त ट्रेंडी खबरों के लिए आप बने रहें हमारे शानल के साथ नमस्कार